नमस्कार, मैं प्रियंका सिंह। आज कुछ अलग और कुछ ऐसा बनाएंगे फ्रेंड्स कि जितना ही टेस्टी उतना ही ज़बरदस्त, और ये स्वीट से कम नहीं लगता फ्रेंड्स। आप जब भी फास्ट रहें फ्रेंड्स तो ये रेसिपी बना के आप खा सकते हैं और बहुत ज़बरदस्त लगता है। आज का रेसिपी है घिया। घिया को बहुत जगह लौकी भी बोलते हैं और लौकी का हलवा आज हमने बनाया है। बहुत ज़बरदस्त, बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। चलिए बनाना हम शुरू करते हैं ghiya ka halwa. इसका छिलका निकाल लेना है अच्छी तरह से। देखिए ऐसे हमने निकाल लिया है। इसको पीस में कट कर लेना है। तीन चार टुकड़ा में हमने कर लिया है। इसको अच्छी तरह से पानी में वॉश कर लेना है। कद्दूकस करना है इसको, जो बीच वाला हिस्सा है वो छोड़ के और साइड साइड का हमने कद्दूकस कर लिया है। और देखिए जो बीच वाला हिस्सा है हमने ये निकाल के साइड कर लिया है। अब यहाँ पे हम हलवा बनाने चलते हैं लौकी का। और यहाँ पे एक फ्राई पैन लिया है। फ्राई पैन में दो चम्मच घी डालेंगे। ये रेसिपी फ्रेंड्स घर के सामान में ही बन के रेडी होगा और ज़्यादा कुछ नहीं लगना है इसमें। और ये इतना टेस्टी और ज़बरदस्त लगता है कि एक बार खाएंगे तो मन करेगा कि बार बार खाएं। और यहाँ पे हमने घी में किशमिश ऐड किया है और अच्छी तरह से भून लेना है। देखिए ये बैलून की तरफ फूल गया है, इसको निकाल लेंगे। और निकालने के बाद इसमें काजू और बादाम ये भी थोड़ा रोस्ट करेंगे। रोस्ट हो जाएगा तो इसको भी निकाल लेना है ऐसे। घी हमने दो चम्मच ऐड किया है, मैंने आपको पहले भी बता चुकी हूँ। अगर कम लगेगा तो हम लास्ट में यूज़ करेंगे। यहाँ पे घी जो बचा हुआ है हमारा उसी में हम लौकी डाल लेंगे जो कद्दूकस किया हुआ है। एक दो बीज दिख रहे हैं फ्रेंड्स, कोई बात नहीं, ये गल जाएगा। ये बहुत नाजुक इसका बीज है, ये इसी में बहुत बढ़िया से पता भी नहीं चलेगा और गल भी जाएगा, इसका टेंशन मत लीजिएगा। और अच्छी तरह से चला लीजिएगा। थोड़ा सा भुना जाएगा घिया हमारा तो इसमें हम एक लीटर दूध ऐड करेंगे। आपके यहाँ गाय या भैंस कोई दूध है आप ज़रूर डालिएगा और डाल के तब बनाइएगा। यहाँ पे हमने एक लीटर दूध लिया है। अगर एक लीटर दूध ना लेके आप मावा भी डाल सकते हैं, लेकिन हम फास्ट के लिए बना रहे हैं तो इसीलिए इसमें केवल दूध ऐड कर रहे हैं। दूध से ही बनाएंगे। और ये लगता है कि मावा डाला हुआ है, इतना बढ़िया लगता है ये खाने में। और यहाँ पे अच्छी तरह से चला लेंगे। चलाने के बाद यहाँ पे गैस का फ्लेम हम मीडियम पे करेंगे और मीडियम पे ही ये अच्छी तरह से देखिए उबाल आने लगा। और चलाते रहना है, हमेशा मत चलाया कीजिए और बीच-बीच में थोड़ा रुक रुक के चलाया कीजिएगा। और इसमें दूध देखिए बिल्कुल नहीं फटा है, इतना बढ़िया ये दूध दिख रहा है। और ये देखिए काफ़ी सारा हमारा घी छोड़ा हुआ है, ये जो हमारा हलवा है। सौ में समझिए एटी परसेंट हमारा दूध जल चुका है। यहाँ पे हम चीनी ऐड करेंगे। चीनी हमने दो चम्मच लिया है। आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो मात्रा बढ़ा लीजिएगा।
गैस के फ्लेम यहाँ पे भी हमने मीडियम पे ही रखा है, जो किनारे किनारे हमारा मलाई दिख रहा है उसको भी निकाल लेंगे अच्छी तरह से। यहाँ पे एक चम्मच ऐड करेंगे घी और अच्छी तरह से घी को मिक्स कर लेना है जब तक घी ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसमें घुल जाए। चलाते रहें और छोड़ना नहीं है बिल्कुल, नहीं तो ये जल्दी यहाँ पे चिपकने का डर रहता है, हलवा नीचे चिपक जाएगा। अब इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। हलवा में ड्राई फ्रूट डाल के अच्छी तरह से हलवा को चलाते रहिए, बिल्कुल मत छोड़िए, नहीं तो ये इसका टेस्ट बिगड़ जाएगा, यानी नीचे से पकड़ लेगा। और ये ऐसे चलाते रहें, यहाँ पे बिल्कुल मत छोड़िएगा। और ये देखिए हमारा हलवा बनके रेडी हो चुका है और कितना बढ़िया दिख रहा है। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। गर्मा गर्म लौकी का हलवा बहुत टेस्टी और बहुत ज़बरदस्त लगता है। इसमें हमने बिल्कुल मावा भी ऐड नहीं किया, मिल्क पाउडर भी ऐड नहीं किया, फिर भी ये इतना टेस्टी और ज़बरदस्त लगता है फ्रेंड्स। और ये खाने में भी बहुत यमी लगता है। हलवा बिल्कुल पता नहीं चलता है कि हमने लौकी का हलवा बनाया है, कुछ अलग तरीके का ये लगता है। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लौकी का हलवा बनाइएगा और ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिएगा कि मेरा रेसिपी आपको कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे अलग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।